चाहिए दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Mr.SFC previous year में तो दोस्तों ये वाला जो session आज का होने वाला है बहुत important session होने वाला है क्यूंकि जो आज हम देखेंगे वो देखेंगे algebra के question देखेंगे SFC CGL 2020 में जो पूछे गए है question है सारे के सारे 21 सेट हुए है आप सभी जानते हैं और 21 सेट में से लगबक 70 प्लस जो question है वो algebra से पूछे गए है तो आप समझ सकते हो कि algebra कितना important हो सकता है आगे आने जो आगे आने वाले paper है जैसे कि 5 तारीक से आपके 5 October से आपके MTS एकदाम स्टार्ट है तो वहां को अगर आप यह कर रहे हो ना तो इसका मतलब यह है कि MTS तो आप यह समझो कि जो उसके नतरा algebra की question पूछे जाएंगे न वो आप 90 से 99 परसेंट आप उसको solve कर पाऊगे बड़े आसानी से ठीक है तो session बहुत important होने वा आप क्या करोगे इसका Q करदोगे यानि की Y का Q is equal to में क्या हो जाएगा यान की 2X प्लस में 1 का Q ठीक है तो क्या हो जाएगा 8X की Q फ्लस में 1 और 2x17 6X और यह हो जाएगा Y अगर आप इसको expand करोगा क्या हो जाएगा 8X की Q, प्लस में 1, प्लस में 6XY 6XY हो जाएगा अगर यह Y इधर लेगा होंगा तो फिर क्या हो जाएगा 8X का Q, माइनस का Y और प्लस का 1, प्लस का 6XY यहाँ पे तो 0 हो जाएगा और यह जो प्लस का 1 है, इधर आजाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का 1 यानि कि अगर इसको आप ignore कर दो तो सेम जो चीज यहाँ पे आप देख रहे हो अगर मैं इसको हटा दू, तो सेम यह चीज यहाँ पे भी देखने को मिलती है, इसका मतलब कहाएगी जो इसकी value हो, वो क्या हो जाएगी, माइनस का 1 यानि कि option C, इसका correct answer हो जाएगा आसान question था, क्या कहा रहा है कि 2X plus में 3Y plus 1 is equal to में 0 दे रखा है then what is the value of, जो पहला हमने question किया था लगभग, उसी type का question है वस इसके अंदर से थोड़ इसके अंदर जो है expansion बढ़ जाएगा, बाकि और कुछ नहीं है, ठीक है, तो आप इसको किस सरी के से लिसकते हो, यानि कि 2X plus में 3Y, और क्या लिसकते हो, मैनस का 1 अब क्या करोगे, इसका cube कर दोगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यानि कि 8X का cube, प्लस में कितना हो जाएगा, 3, 3, 9, 27, 27Y का cube, प्लस में, यानि कि 3, 2, 6, 6, 18, यानि कि 18XY, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैनस का 1 हो जाएगा, ठीक है, फिर क्या हो जाएगा, 8X की cube, प्लस में 27Y का cube, और माइनस का कितना हो जाएगा माइनस का 18xy और यहां पर क्या हो जाएगा माइनस का ही बनाएगा अगर आप यहां पर ध्यान से देखो यानिकि 8x की q प्लस में 27y की q माइनस का 18xy तो इसकी जगे आप क्या ले सकते हो यानिकि माइनस का 1 लिख सकते हो ठीक है तो यहां पर माइनस का 1 और ये क्या हो जाएगा प्लस का 8 हो जाएगा तो क्या हो जाएगा तो आपको मिलेगा प्लस का 7 यान कि जो option A में आपको दिख रहा होगा जो कि आपका answer हो जाएगा किलियर है question number 3 देख लेते हैं question number 3 का कहर है इस तरीके का आपको question दिया हुए है और बता value रखता हूँ, तो value क्या रखता हूँ x तो ब्राबर 1 रख देता हूँ, y ब्राबर 2 रखता हूँ, और z ब्राबर 3 रख देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से करता हूँ आप देखो, यानि कि x ब्राबर मैंने क्या रखा 1 रखा, और y ब्राबर क्या रखा है माइनस का माइनस तो है और y वराबर 2 और z वराबर क्या रखा है तीन रखा है ठीक है और इसका square कर देता हूँ यानि कि 3 और 1 4 में से 2 जाएगा 2 दूनी 4 हो जाएगा माइनस अब देखो x की जगर मैंने क्या रखा है एक रखा है और यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस का 2 और यह क्या हो जाएगा माइनस का 3 यानि कि 3 2 4 में से एक जाएगा 3 2 5 में से एक जाएगा कितना बचेगा 4 चॉक 16 ठीक है कितना हो जाएगा 4 चॉक 16 तो आपको कितना xz इनकी 2xz की बात करेगा तो 2 कितना है? यहाँ पर 2 और x ठीक है? तो आप देखो आप यह वाला option चेक करो यानि कि 4 चार एक मिन रुखना ठीक है तो आप देखो यह पहला second option देखते हैं यानि कि 4 y की जगए क्या रखना था 2 और z की जगए क्या रखना था 3 माइनस का 4 x की जगए 1 और z की जगए तो यहां से तो 12 आ रहा है लेकिन प्लस का रहा है तो यह option भी answer नहीं होगा अब आगर आप यह चेक करोगे कितना हो जाएगा यानि कि 4 और x की जगए क्या रखोगे एक और z की जगए कितनी रखोगे यानि कि 3 रखोगे और माइनस का 4 y की जगए कितना रखोगे 2 और z की जगए कितना रखोगे 3 यानि कि 4 ती बारा हो जाएगा और माइनस का कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा तो यहां से कितना मिल आपको यानि कि माइनस का बारा यही आपका correct answer हो जाएगा ठीक है यानि कि option टी कि इसका correct answer हो जाएगा अगर आप यह चाहते हो कि आप इसको मतलब expand करना चाहते हो यानि कि आप इसको लंबा करना चाहते हो कि वैलू से मेरे को समझ में नहीं आ रहा मेरे को तो सिर्फ वही समझ में आ रहा जिसके अंदर मैं थोड़ा सा इसको खोल के कर पहूं तो वह भी द प्लस में सी का है स्कॉएर फीक है यह फार्मॉलाग पढ़ा है बस उस से हो जाएगा कैसे होगा यानन की एक्स का स्क्ता क्या हो जाएगा और प्लस फिर क्या हो जाएगा यान की क्या हो जाएगा x का y का square और वहाइका यहांपर क्या होगा؟ माइनस की क्यों यानिकी मार्किट से बाइख लेखें द्यान से यहने कि इस bracket से बाहर निकलते हैं X का S brainstorm, Y का S brainstorm फ्लस का Z का S brainstorm और-2XY और-2YZ और-2XZ अब यह मैंस बाहर रहेगा तो इसके sign क्या हो जाएंगे? चेंज हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा? मैंनस का X gra और-y का S brainstorm मैंनस का Z evitar यह मैनस का है तो प्लस का होजएगा प्लस का 2xy और यह मैनस का हो जाएगा मैनस का 2 y z अब जो कटता है उसको गार दो यह कट जाएगे देखो मैनस का 2xy और यह कट गया यहां से क्या बचेगा मैनस का 2YZ मैनस का 2YZ तो यह क्या हो जाएगा और यह 2XZ तो कितना हो जाएगा यह 4 प्लस का 4XZ देखो option आप चेक कर लो यही आपको option मिलेगा जो कि आपको D option में दिख रहा हुआ तो आप ऐसे भी जा सकते हो और आप इस तरीके से जैसे मैंने बताया वैसे भी जा सकते हो depend करता है आपके उपर कि आपको कौन सा जो pattern है वो ज्यादा पसंद आता है question number 4 देख लेते हैं क्या कहता है what is the constant term in the expansion अगर आप इसको expand करते हो तो बताने हैं कि constant यहनों कि जो constant value है वो बताने है कि क्या हो जाएगी ठीक है ज़ल कि अगर आप इसको expand करोगे कितना हो जाएगा यहनों कि इसकी पावर कितनी है WIL सबक्राव है यहनि कि कितना हो जाएगा 125 कि 135 x غञ आज कि पाचीस x की 6 और माइनस का क्या हो जाएगा माइनस का 1 x की बस यह हो जाएगा और यह ऐसे का यहाँ देगा यहां से मिलने इसे रही ठीक है आपने क्या किया किया इसको यहां से मिलेगी आप देखो यहां पर कितना क्या बच आपके पास यहां कि-5x-2 जब मैंस का 5x-2 जब आप इससे मल्टिप्लाइ करोगे ठीक है यानि कि-5x-2 इंटू में 5x-2 और यह 5x-2 यानि कि-फिलस का क्या हो जाएगा 5x-2 अपन में x यह x-2 कट जाएगा तो यहां से तो आपको कोई value मिल नहीं रही मेरे थाप से इससे यह वाला x कट जाता है ठीक है तो पांस यह 15 तो यहां पर कितना हो जाएगा पंद्रा x हो जाएगा और नीचो तो x है यह इस x से यह वाला x कट जाएगा तो आपके पास क्या मिलेगा यानि कि-फिलस का 15 और यही क्या हो जाएगा आपका अंसर हो जाएगा देखो option c इसका correct answer हो जाएगा एक बार फिर से देखते हैं इसको आप expense करोगे तो क्या हो जाएगा यह कि 3 और यह 5 x से square into में क्या हो जाएगा वन बाई x हो जाएगा इस x से यह वाला x कट गया तो कितना हो जाएगा 5 यह 15 अब जो आपको constant value मिलेगी देखो यह तो मिलेगी यहां से नहीं मिलेगी जब आप इस time को यहां पे अंदर multiply करोगे तो आपको मिलेगी अब देखो यहा आपर बच है माइनась का पंदरा x माइनस का पंदरा अगर ऐस मैंस के पंदर एकस को इस 5 x स्क्वायरрам से करोगे तो कितना हो जाएगा 15 5 , Σका, वह पिंदका पंदरा मायन automat की यह पर एकस का ब्लस में किपनदा , कै यह वाला च गट जाएगा तो आपके पास कितना बच loro एक यानि कि what is the coefficient of x square in the expansion अगर आप इसका expense करोगे तो पूछ रहे कि x square का coefficient value क्या हो जाएगा तो आप क्या करोगे इसको आप खुलो यानि कि 125 minus का क्या हो जाएगा x की power 6 और 3,9,27 आप क्या हो जाएगा यानि कि minus का 3xy यानि कि 3 into में 5 into में x square upon में 3 और ये क्या हो जाएगा 5 minus का x square और upon में कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा आप यहां से फिर से क्या चाहिए x square का coefficient चाहिए तो देखो ये 3 से तो ये 3 कर जाता है कोई तिक्कत नहीं और यहां से तो आपको coefficient मिलने से रहा x square क्योंकि यहां पर क्या है x की power 6 है तो 5 x square यानि कि ये 5 x square से आपको क्या करना पड़ेगा अंदर multiply करोगे तो कितना हो जाएगा यानि कि 5 पंचे कितना हो जाएगा minus का 25 x square और इसको करोगे तो कितना हो जाएगा यानि कि 5 x square को इसको करोगे तो 5 पंचे 25 प्लस का हो जाएगा 25 x की पावर 4 और अपॉन में कितना हो जाएगा 3 तो यहाँ पर कितना में लिखिया है यानि कि माइनस का 25 आपका अंसर हो जाएगा क्यूंकि x स्क्वेर का कॉफिशेंट पूछरता क्या हो जाएगा माइनस का 25 यानि कि option भी इसका correct answer हो जाएगा question number 6 देख लेते हैं what is the coefficient of x in the expansion of ये तो आपका यहाँ पर भी क्या करना है इसका expand करना है तो देखो 3x यानि कि 3-9 ती है 27 x की q माइनस का क्या हो जाएगा 4 चोक 16 चोक 64 और यहाँ पर क्या हो जाएगा minus यानि कि 3xy यानि कि 3-9 चोक यानि कि 36 x हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा 3x माइनस का 4 आपको क्या चाहिए x का coefficient चाहिए x का coefficient के लिए देखो यहाँ से तो कोई मतलब नहीं है आपको क्या करना पड़ेगा इसको multiply करना पड़ेगा जब इसको यहाँ से multiply करोगे तो तो आने का नहीं तो क्या करना पड़ेगा यानि कि 36 दूनी 72 दूनी कितना होता है 144 यानि कि इस 36 x को और इस 4 से multiply करोगे तब ही तो x मिलेगा यहाँ से करोगे तो x square मिलेगा ठीक है तो 36 चोक इतना हो जाएगा 144 अब यह माइनस माइनस क्या हो जाएगा फ्लस यानि कि क्या मिल जाएगा 144 यानि कि 144 आपका अंसर हो जाएगा छटेगा नॉर्मल कोशन है देखो आप यह चीज़ समझ सकते हों कि यह एक पैटन को फोलो कर रहे हैं ठीक है तो उसी तरीके से आपको समझ रहे हैं कि इसी टाप यह कोशन आपके आने वाले एक्दाम जैसे MTS हो गया और SSC GDO हो गया लगभा कोशन है समलो कि यहीं से बनने वाले हैं आपको अगर आप यह सब चीज़े कर रहे हो तो Solution की PDF भी आपको मिल जाएगी Telegram से जुड़ जाना आप सबी लोग आप देखो यह चीज़ है आपको क्या करना है यहाँ पर P की value निकालनी है अब P की value निकालनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा इसी तरीके से आपको फिर से इसका expansion करना पड़ेगा ठीक है तो इसका expansion क अब आप दियान से देखो इनकी आप इस चीज़ को देखो और यहां पर है इस चीज को देखो और बताओ यानि कि देखो माइनस का 8 है देखो यह 27 एक्स का क्यूब है यह 27 एक्स का क्यूब है यह आपको टम मिल गई है यानि कि यहां से यह टम मिल गई यह भी टम मिल गई अगर माइनस का 36 एक्स देखते हो यानि कि देखो, दो तो यहाँ पर है, x square भी है, तो क्या बच जाता है, यहाँ पर P, तो P किसके बराबर है, अगर compare करोगो, कितके, 27 के बराबर है, यानि कि यही इसका answer है, कितना हो जाएगा, यानि कि option A, इसका correct answer हो जाएगा, इनकी 27 इसका answer हो जाएगा, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना था, सिर्फ value compare करनी थी, और इसके बराबर कुछ नहीं करना था, question number 8 देखते है, आगे बाद बहुत आसा question है, कि यह वाली value दियो ही है, आपको यह पूछ रहा है, क्या हो जाएगा, n की n का square, और minus का क्या हो जाएगा, दो, यहाँ कि n कितना है, 7, 49 में से 2 जाएगा, कितना बचेगा, 47, यह ही आपका answer है, कुछ नहीं दे करना था, बहुत normal question था, question number 9 देख लेते, question number 9 क्या कह रहा है, यहाँ कि, यह आपको दिया हुए है, और आपको यह पूछ रहा है, simple सी बात है, आप क्या कर दो, इसका square कर दो, यहाँ कि x प्लस में 1 by x, और यहाँ से क्या हो जाएगा, minus का 2 x y, तो under root x से, यह under root x कर जाएगा, तो यहाँ पर कितना बचेगा, 7 बचेगा, और इसमें से घटेगा, तो यह कितना हो जाएगा, यहाँ कि x प्लस में 1 upon x कितना हो जाएगा, यानि कि 9 हो जाएगा, आपको क्या पूछ रहा है, यह पूछ रहा है, 9 में 81 में से 2 चला जाएगा, तो कितना बचेगा, बस सी बात समझो, n का square, और यह plus का है, तो minus का हो जाएगा, तो 9 में 81 में से 2 चला जाएगा, कितना बचेगा, 79, यानि कि आपका, normal D, आपका answer है, question number 11, क्या कहाँ रहा है कि x की power 4, प्लस में 1 by x की power 4, और यहाँ पर कितना जाएगा, 77, जो आपकी x की value है, वो 1 से बड़ी है, then what is the value of, यह आपको निकाल लाएगा, और इसका क्या करोगे, अंडरूट करोगे, तो यह कितना हो जाएगा, यानि कि 27 हो जाएगा, 27 हो जाएगा, अब यहाँ से आपको प्लस में, यहाँ से आपको क्या जाना है, minus में जाना है, तो आपको minus में जाना है, हैं यहां पर क्या रहा है कि X की पाउर 4 मैंनस का बाउट एक स्क्वार प्लस में 1 और यह जीरो के इदिकल टू है और यहां पर X की वैल्ली जीरो से बड़ी है देन दा वैल्ली ऑफ X की क्यूब प्लस में 1 बाई X की क्यूब यह आपको दिये हुआ है नॉर्मल सी चीज़ है अगर मैं डारेक्ट भी अंसर लगाना होगा ना तो मैं डारेक्ट 488 लगा दूँगा ठीक है तो आप देखो यहां पर किस तरीके से लगाए गया है यहां पर आपको क्या करना है X स्क्वार से बहाग करना है यहा करना पड़ेगा यानि कि इसके निदर आप प्लस का 2 कर दोगे 62 और इसका क्या कर दोगे एंडर ऋट कर दोगे कितना हो जाएगा 64 और 64 को यह smoking Ever और यहां से इसको चाहिए तो n की q-8N तो कितना होता है 52 । पांसो बारा में से मैं क्या करता हूँ, आर्टी है चौविस घठा दूँगा, तो कितना जाएगा, चार सो अठासी, यही तो आपका अंसर है, यानि कि आपको अंसर है, यानि कि यहाँ पर क्या दिख रहा है, यानि कि X की पावर आट मैनस का 34, X की पावर चार, प्लस में 1, इस इकल टू में 0, और यह जो X की वैल्यू है, वो 0 से कम है, sorry, 0 से जादा है, what is the value of X की क्यूब, मैनस का 1 बाई X की क्यूब, यानि कि यह आपको वैल्यू निकाल ली, सिंपल सी चीज़ है, जैसे मैंने पहले देखा था, यानि कि X की पावर आट, आप क्या करोगे, इसको चार से डिवाइड कर दोगे, एक्क्यूशन को, यानि कि तो यहां से चार से डिवाइड करोगे, क्या बचेगा, X की पावर 4, और यहां से क्या हो जाएगा, X की पावर 4, और यह जो मैनस का 34 था, इज़र जाके क्या हो जाएगा, प्लस का 34, अब आपको क्या निकालना है, देखो यहां से आपको minus की value चाहिए तो minus की value के लिए आप क्या करोगे इसको यानिकि x square plus में 1 by x square तो यहां से आपके क्या करोगे यानिकि plus की value चाहिए न तो यहां से 34 में 2 जोड़ों के कितना हो जाए 36 37 और 36 कितना खुलता है यानि कि 6 आप यहां से आपको माइनस की वैलू चाहिए ठीक है यानि कि X माइनस में 1 by X याई तो आप क्या करोगे इस 6 में से 2 घटा दोगे कितना बचेगा चार और इसका जब अंडरूट करोगे स्क्वेर से बाहर निकालो कितना बचेगा यानि कि 2 ठीक है तो आपके पास वैलू कितना आगई दो आगई आप सिंपल सी बात है यान की N की क्यूब प्लस में 3N N की क्यूब कितना था यानि की N की क्यूब कितना हो जाएगा 2 8 हो जाएगा और 2 3 कितना हो जाएगा 6 तो 8 और 6 कितना हो जाएगा 14 यानि की option B इसका correct answer हो जाएगा question number 14 देख लेते हैं यानि की x minus का 1 by x is equal to क्या तना दे रखा है 1 दे रखा है यह 1 by x हो जाएगा तो x से x कट जाएगा यानि की minus का 2 इधर क्या हो जाएगा यानि की plus का 2 हो जाएगा और 1 तो था ही तो कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा अब यहां से x की power 4 प्लस में x की power 4 कितना हो जाएगा 3 तिया 9 3 तिया 9 में से 2 जाएगा, कितना बचेगा, 7 बचेगा, अब इसी तरीके से X की पावर 8 के लिए क्या गटना पड़ेगा, 7, 7, 49 में से क्या गट हो गया, गटेगा, 2 गट जाएगा, तो 7, 7, 49 में से 2 गटेगा, कितना जाएगा, यानिकि 47 इसका correct answer हो जाएगा, यानिकि option C इस प्लस में 1 by X का square, और फिर क्या चाहिए, फिर चाहिए, आपको X का cube, प्लस में 1 by X का cube, और इसमें से आप 4 गटा दोगे, यानिकि N गटा दोगे, जो आएगा, वो आपका answer हो जाएगा, यानिकि X square की value अगर मैं देखों, तो क्या हो जाएगा, 4, 14, 16 में से 2 जाएगा, तो कितना होता है, 4, 16, 64, 64, यानिकि 64 तो यह हो गया, और 4 तिया 12 घटेगा, तो कितना बचेगा, 52, यानिकि 14 इंटू 52, और मैनस का कितना हो जाएगा, 4, 14 दूनी 28 की, 2, 14, 75, और 2 कितना हो जाएगा, 72, मैनस का 4 कितना हो जाएगा, यानिकि 724 इसका correct answer हो जाएगा, जो कि आप को देख रहा होगा option D में अब question number खतम पहले पार्ट में मैंने सिर्फ 15 question लिए है यान कि इसके मैं लगबाग चार पार्ट बनाऊंगा पंद्रा पंद्रा-पंद्रा question से करके या किसी में 20 question भी कर दूँगा तब यह 17 question हो पाएंगे तीन चार पार्ट में अभी फिर मैंने पंद्रा-पंद्रा-पंद्रा-पंद्रा लिए है आपका जैसा